इस बुलिटन के प्रायोजक है संकत मोचन इंडर कॉलेज करिया बजना सुल्तानपुर जे सिंगपुर तहसील का नमबर वन इंग्लिश मीडियम स्कूल सुल्तानपुर जिले के गणपत सहाय सनातकोत्तर महा विद्यालय में हिंदी दिवस मनाये गया इस अफसर पर बतौर मुख्य अतिती विद्यालय के प्रबंदक और भाश्वा के वरिश नेता ओंप्रकाश पांडे बजरंगी ने कहा कि हिंदी रोजगार और व्यापार की भा शाओं में नहीं सुल्तानपुर जिले में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के जन दिन पर भारतियंता पार्टी ने सेवा सप्ता मनाने का जो संकल्प अभियान प्रारम किया है उसी क्रम में आज काधिपूर विधानसबाच छेत्र के विधायक राजेज गौतम ने भारत शक्रविकांत गुपता मौक पर पहुँझे वहीं म्रतक महीला के परिजनों को विविधी महा विध्याले के प्रभंदक विवेक उपद्या प्रधान प्रतीनेधी चंदन उपद्या समाची कारकरता जजितेंद्र अभाल ने सांधवना दिया सुल्तानपुर जिले में विश्व हिंदू महासंग के जिला अध्यक्ष डॉक्टर कुमर दिंकर प्रताप सिंग और महामंत्री सचिन पांडे के संयोजन में संत अवैद नात को श्रद्धा शुमन अर्पित करने के लिए समाजिक समरस्ता गोष्टी एवंसहभोष का आयोजन कराउंदिया के आरभी पब्लिक स्कूल में किया गया सुल्तानपुर जिले में कादीपूर के संत तुल्सी दास पीजी कॉलेज में डॉक्टर राम मनुहर लुईया अवद यूनिएस्टी आयोध्या दुवारा आयोजित वार्शी खेलकूर प्रतियोक्ता में चोर महिंद्रा पेकप चुरा लेगा है फिलाल पुलिस इस मामले की जहार परताल में जुटी है अब तक युक्ती का कोई सुराग नहीं मिल सका है घटना मोहन गंज कोतवाली छेतर की है फिलाल पुलिस और बोताखूर युक्ती की तलाश में जुटे है अमेटी जिले के जगदीशपूर थाना अध्यक्ष अंगत सिंग के पत्रकारों के साथ कारविभार से आकरोशित पत्रकारों ने एक मीटिंग कर स्पी से शिकायत की है अमेटी जिले के अध्योगिक छेत्र जग्दीश पूर में हियूमन राइट मिशन के पदधिकारियों की बैठा कुई जिसमें मानव अधिकार के नियमों के पालन में संगठन दोरा सहयोग करने पर चर्चा हुई अयुद्ध्या में रामलला के दर्शन करने पहुँचे भाजपा के वरिष्ट नेता सुब्रमन्यम स्वामी ने कहा कि मूलबूत अधिकार प्रॉपर्टी की अधिकार से उपर है इसी अधार पर नॉम्बर में रामलला के पक्ष में फैसला आएगा और इसी साल राममंदिन भी शुरू हो जाएगा अयुद्धा नगर निगम के कचारी परिसर में जिला नियादीश नीरज निगम के अगवाई में रास्टी लोग अधालत संपन हुई विदिक सेवा प्रादी करन के सचिव जच सरवेश कुमार मिस्ट ने बताया कि लोगों के सुला समझाते वाले सैंकडो बादों का इस दोरान निस्तारण किया गया बाराबंकी जिले में एक बस अनियंत्रित होकर पलड़ गई इस हाथसे में दो लोगों की मौत हो गई तो वहीं दो दर्जन से अधिक लोग घायल हो गई बस भीहार से दिल्ली जा रही थी हाथसा बाराबंकी के राम्सनेगा घाठ ठानाचेतर के पास हुआ चानल एंटी टीवी भाराई